आज के क्लास में हम लोग इस चैप्टर का इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का सेकेंड पार्ट पढ़ेंगे। आपको याद होगा इस चैप्टर को हम लोग तीन पार्ट में पढ़ने वाले थे, इलेक्ट्रोकेमिकल सेल, electrolytic cell और कंडक्टेंस। आज का जो क्लास है वह इलेक्ट्रोलाइटिक सेल पर होगा। अभी तक हम इलेक्ट्रोकेमिकल सेल में सीखे कि अलग-अलग इलेक्ट्रोकेमिकल सेल में हम देख रहे थे कि केमिकल रिएक्शन होता था तो इलेक्ट्रिसिटी बनती थी। आज का जो लेक्चर है इसमें एकदम इसका उल्टा बात होगा। हम इलेक्ट्रिक करंट देंगे तो केमिकल रिएक्शन होगा। वहाँ पर केमिकल रिएक्शन के द्वारा इलेक्ट्रिसिटी पैदा की जाती थी, यहाँ पर करंट देंगे तब केमिकल रिएक्शन होगा। वहाँ पर केमिकल एनर्जी कन्वर्ट कर जाता था इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, यहाँ पर इलेक्ट्रिकल एनर्जी कन्वर्ट करेगा केमिकल एनर्जी में। तो बिल्कुल उसका उल्टा बात है, सारा का सारा बात उल्टा है। दूसरी बात, आप किसी भी बोर्ड से हो, कोई भी स्टेट बोर्ड हो या सीबीएसई हो, आईसीएसई हो, जो भी हो, यहाँ से टॉपिक एक बेहद इंपॉर्टेंट एग्जाम में हंड्रेड परसेंट श्योर रहिए आएगा ही आएगा। यहीं पर आप इसी टॉपिक के अंतर्गत आप पढ़ेंगे Faraday first law and second law of electrolysis. यहाँ से क्वेश्चन हर हाल में आता ही आता है, चाहे वह ऑब्जेक्टिव बन के आए, सब्जेक्टिव बन के आए, चाहे जो जो टाइप तुमको दे दे, जो भी तुम्हारा पैटर्न है उसके हिसाब से तो देता ही देता है। इसीलिए अभी तक का जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है इस चैप्टर का वो अब स्टार्ट हो रहा है। टॉपिक का नाम लिखेंगे electrolytic cell. Electrolytic cell लिखेंगे। In this cell, in this cell chemical reaction occurs in presence of electric current. In this cell, Electrical energy is converted into chemical energy. पहला जो सेल था उसमें केमिकल एनर्जी कन्वर्ट करता था इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, और यह जो सेल है इसमें इलेक्ट्रिकल एनर्जी कन्वर्ट कर जाता है केमिकल रिएक्शन, केमिकल एनर्जी में। मतलब इस सेल में हमारा बस एक ही काम होगा, हम डिफरेंट डिफरेंट तरह का केमिकल रिएक्शन कराएँगे, और यह केमिकल रिएक्शन किसके प्रेजेंस में कराएँगे? यह केमिकल रिएक्शन इलेक्ट्रिक करंट के प्रेजेंस में होगा। जब तक हम वहां पर करंट देंगे नहीं, हम जो रिएक्शन चाह रहे हैं वो होगा नहीं। तो कैसे होगा, इन सभी बातों को समझने के लिए आपको एक टर्म समझना पड़ेगा जिसको हम लोग कहते हैं इलेक्ट्रोलाइसिस। हेडिंग डालिए स्टार लगा, इलेक्ट्रोलाइसिस। इलेक्ट्रोलाइसिस हो गया, लिख लिए। अब ये इलेक्ट्रोलाइसिस समझने से पहले कुछ टर्म आप समझिए, सुनिएगा ध्यान से। इलेक्ट्रोलाइसिस टर्म का ना तीन और इसी के जैसा सिमिलर टर्म आपको सुनने के लिए मिलेगा। जैसे आपको सुनने के लिए मिलेगा हाइड्रोलाइसिस, इलेक्ट्रोलाइसिस, थर्मोलाइसिस, ये तीनों टर्म एक जैसा सुनने में मिलता है। लाइसिस का मतलब होता है टूटना, और उसमें यदि हाइड्रो लग गया तो वाटर के द्वारा तोड़ना, थर्मो लग गया तो हीट के द्वारा तोड़ना, और इलेक्ट्रोलाइसिस यानी इलेक्ट्रो लग गया तो इलेक्ट्रिक करंट के द्वारा तोड़ना। यानी किसी तोड़ने के प्रोसेस में ये तीन टर्म जनरली आता है, इलेक्ट्रोलाइसिस, थर्मोलाइसिस और हाइड्रोलाइसिस। सबका अपना अपना मतलब है। अभी हम लोग क्या समझने वाले हैं? इलेक्ट्रोलाइसिस। इलेक्ट्रोलाइसिस को अब समझिए आप। आपको याद है आप एक टर्म पढ़े थे इलेक्ट्रोलाइट्स। क्या होता है इलेक्ट्रोलाइट्स? आप याद कीजिए, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट, वीक इलेक्ट्रोलाइट, ये सब आपको बताया गया, सॉल्यूशन चैप्टर में भी बताया गया है। बताइए इलेक्ट्रोलाइट क्या होता है? इलेक्ट्रोलाइट एक केमिकल सब्सटेंस होता है।
जो पानी में डालने पर, जिसको पानी में हम जब डालते हैं तो वह अपने कंस्टिट्यूएंट आयन में टूट जाता है, केटायन और एनायन में टूट जाता है। वह हर एक सब्सटेंस जो वाटर में अपने केटायन और एनायन में टूट जाता है उसी को हम लोग इलेक्ट्रोलाइट कहते हैं। जैसे NaCl को यदि आप पानी में डालेंगे तो वह टूट जाता है Na प्लस में और Cl माइनस में, तो NaCl एक इलेक्ट्रोलाइट है। HCl को जब आप पानी में डालते हैं तो वह टूटता है H प्लस में और Cl माइनस में, यानी वह भी एक इलेक्ट्रोलाइट है। कौन? HCl। NaOH के जब को जब आप वाटर में डालोगे तो ये टूट जाएगा Na प्लस और OH माइनस में, वह भी एक इलेक्ट्रोलाइट है। तो NaCl का, NaOH का या H2SO4 का या HCl का डायरेक्ट पानी में आप डाल दिए तो वो इलेक्ट्रोलाइसिस नहीं कहलाएगा। आप पानी में डाल रहे हैं यानी पानी ना उसको तोड़ने का काम कर रहा है, तो ये प्रोसेस कहला जाएगा हाइड्रोलाइसिस। ये इलेक्ट्रोलाइसिस नहीं है। इलेक्ट्रोलाइसिस तो तब होगा जब इसी सब सब्सटेंस को, इलेक्ट्रोलाइट्स को ही जब हम लोग किस चीज़ के द्वारा तोड़ेंगे, इलेक्ट्रिक करंट के द्वारा तोड़ेंगे। जब उसका डिसोसिएशन इलेक्ट्रिक करंट के द्वारा होगा तब का जो प्रोसेस होगा वही क्या कहलाएगा, इलेक्ट्रोलाइसिस। कोई दिक्कत है इसमें? लिखेंगे नीचे एरो देके, process in which, process in which dissociation of electrolytes, dissociation of electrolytes occurs in presence of, process in which dissociation of electrolyte occurs in presence of electric current, in presence of electric current is called, is called electrolysis, is called electrolysis. देखो यहाँ, अब इस टर्म को समझिएगा थोड़ा ध्यान से, लिखना बिल्कुल नहीं है। NaCl सॉलिड, सॉलिड NaCl, इसको हम लोग यदि वाटर में डाल दें तो ये तुरंत टूट जाता है, Na plus aqueous plus Cl minus aqueous. पहले इस एक्वस का मतलब समझ लीजिए। NaCl को जब आप पानी में डालेंगे तो NaCl टूट जाएगा Na plus और Cl minus में, और Na plus और Cl minus में टूटने के बाद यह उसमें घुल जाएगा, नीचे जाके बैठेगा नहीं। एक्वस का मतलब यहाँ पर जलीय होता है, मतलब वो घुला हुआ अवस्था में है, वह नीचे बैठ नहीं रहा है। इस चूंकि यह ट-, यह प्रोसेस NaCl को तोड़ने वाला काम, इसके डिसोसिएशन का काम, इसके आयोनाइजेशन का काम वाटर कर रहा है, इसीलिए इसको हम लोग बोलते हैं हाइड्रोलिसिस। लेकिन हम लोगों का जो टर्म है वह हाइड्रोलिसिस नहीं है, वह इलेक्ट्रोलाइसिस है। तो इसी NaCl को आप क्या कीजिए, मेल्ट कर दीजिए, लिक्विड फेज में लेके चले जाइए, और लिक्विड फेज में ले जाने के बाद आप इसमें इलेक्ट्रिक करंट डालिए, तब जाके यह जो रिएक्शन करता है यह एक डिफरेंट टाइप का रिएक्शन होता है जिसमें बनता है Na solid और साथ-साथ बनता है Cl2 gas. यदि बैलेंस करना चाहें तो यहाँ पर हाफ लिख सकते हैं हम लोग। अब ये कैसे हो गया, और चूंकि इलेक्ट्रिक करंट के प्रेजेंस में सोडियम और क्लोरीन अलग-अलग हो रहा है, इसीलिए इस प्रोसेस को हम लोग क्या कहेंगे, इलेक्ट्रोलाइसिस। तो हमारा जो पूरा का पूरा चैप्टर है वह इस रिएक्शन पर आधारित नहीं है, यह सारा का पूरा का पूरा जो आगे का हमारा टॉपिक है वह इस रिएक्शन पर बेस्ड है। अब ये रिएक्शन कैसे होगा, ये कैसे हो गया, ये कैसे हो गया, जबकि दोनों केस में NaCl ही था। इन, इन सभी बातों को समझने के लिए आपको आगे का पूरा टॉपिक समझना पड़ेगा, तब समझ में आएगा, ऐसे नहीं समझ में आएगा। उतारिए इसको।
हो गया, लिख लिए। सुनिए अब, यहाँ पर जब NaCl हम लिए थे तो वो सॉलिड था, और यहाँ पर जब हम लोग NaCl लिए तो ये लिक्विड था। तो यहाँ पर इलेक्ट्रोलाइसिस के दौरान जो प्रोडक्ट बना है वह प्रोडक्ट क्या-क्या है सो पहले बताइए आप। सोडियम सॉलिड, आयन नहीं है ये, और Cl2 गैस, और यहाँ पर ये दोनों का दोनों आयन बना है। अब हम लोग सीखेंगे कि यह जो सोडियम बना और यह जो Cl2 बना, इस पहले तो हम लोग इसको एक टर्म देंगे, एक नाम देंगे। यह दोनों है प्रोडक्ट ऑफ इलेक्ट्रोलाइसिस, क्योंकि यह प्रोडक्ट किसके दौरान बना है, किस चीज़ को करने के बाद बना है, इलेक्ट्रोलाइसिस के दौरान। तो हम कहेंगे कि यह है प्रोडक्ट ऑफ इलेक्ट्रोलाइसिस। अब हम लोग समझेंगे कि यह प्रोडक्ट बनना यानी इलेक्ट्रोलाइसिस का प्रोडक्ट बनना किन-किन बातों पर निर्भर करता है। नीचे स्टार लगाइए, हेडिंग डालिए, लिखेंगे product of electrolysis, product of electrolysis depends on the following factor. Product of electrolysis depends on the following factor. लिखेंगे नंबर एक, physical state of electrolyte, physical state of electrolyte. Number दूसरा, nature of electrode, nature of electrode. और नंबर तीसरा, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल।
इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कितने चीज़ों पर निर्भर करता है? मतलब ये कब बनेगा, कब नहीं बनेगा, कब ज़्यादा बनेगा, कब कम बनेगा, इसका क्या कंडीशन है, यह सब समझने के लिए आपको तीन बात समझना पड़ेगा। हमको यह समझना पड़ेगा कि इसका बनना किन किन बातों पर निर्भर करता है। ये तीन बातों पर निर्भर करता है, फिजिकल स्टेट ऑफ इलेक्ट्रोलाइट्स पर, दूसरा nature of electrolytes, sorry physical nature of electrode पर, और दूसरा इलेक्ट्रोड पोटेंशियल पर। और यह सब बात समझना एकदम बेहद आसान है, एक एक करके तुम अपने आराम, आराम, अपने आप आराम से समझ जाओगे, इसमें कुछ लिखना भी ज़्यादा नहीं है। सबसे पहला क्या है? Physical state of electrolyte. आप एक चीज़ गौर कीजिए, इस रिएक्शन में हम NaCl को लिक्विड फेज में लिए हैं, जबकि इसमें यह सॉलिड फेज में। तो दिमाग में आएगा ना एक बात कि सर आप जब वहाँ पर सॉलिड लिए तो यहाँ भी सॉलिड क्यों नहीं लिए? ऐसा इसलिए क्योंकि जब हम NaCl को सॉलिड ले लेंगे ना, सॉलिड NaCl ले लेंगे, और तब हम कितना भी इलेक्ट्रिक करंट वहाँ पर देते रह जाएं, वहाँ पर ये सब प्रोडक्ट बनने वाला नहीं है। इस बात को समझने के लिए आपको एक एक्सपेरिमेंटल टर्म समझना पड़ेगा, और देखिए आप उसको, जैसे मान लीजिए कि एक प्लास्टिक के बर्तन में एक छोटा सा मग है और उसमें आप NaCl भर लिए। मान लीजिए दो तीन पैकेट घर पर नमक अपना दुकान से खरीद लेना और कुछ एक्सपेरिमेंट करना, शायद कुछ ज़्यादा बेहतर समझ में आ जाए। ये NaCl इतना छोटा सा तार खरीद लेना या घर में होगा या कहीं से नोच लेना वायरिंग और तोड़ फाड़ के, पलक में डाल दीजिए दोनों तार, यहाँ उसका स्विच है, ठीक है। अभी स्विच को ऑन नहीं करना है, तार को डाल दीजिए सॉकेट में, और यहाँ पर आप क्या कीजिए, एक रॉड ले लीजिए, एक नहीं दो रॉड ले लीजिए, दोनों रॉड में उसको जोड़ दीजिए और इस तरह से जोड़िए कि इसको हाथ से छुआ जा सके। तो पता चला हाथ से पकड़ लें, स्विच ऑन किए, झंझना के मारेगा, मिजाज हरियर हो जाएगा तुम्हारा। तो ऐसा नहीं करना है। तो अब आप क्या कीजिए, इस दोनों, अ, ये जो मेटल रॉड है, मेटल रॉड रहना चाहिए, जनरली ये प्लेटिनम होता है, लेकिन आप कोई भी लीजिए, आपको एक्सपेरिमेंट ही तो करना है। अब आप क्या कीजिए, इस दोनों रॉड को यहाँ से निकालकर एक रॉड को इधर डाल दीजिए और एक रॉड को इधर डाल दीजिए, यानी ये कुछ ऐसा है, ऐसा। मान लीजिए एक प्लस वाला है और दूसरा माइनस वाला है। अब यहाँ से स्विच को ऑन कर दीजिए। स्विच ऑन करने के बाद अब आप इस नमक को छूइए प्यार से, बहुत मजा आएगा। आह, क्या लगता है आपको कुछ होगा क्या यहाँ? कुछ नहीं होगा। आप जैसा अभी हैं वैसा ही एक्सपेरिमेंट करने वक्त रहिएगा, थोड़ा एक्साइटमेंट ज़्यादा होगा। लेकिन जब आप इस नमक को छुइएगा ना तो आपको कुछ नहीं होगा, हल्का झटका भी नहीं मारेगा, क्योंकि अभी यह जो नमक है वह किस फेज में है? सॉलिड फेज में। और सॉलिड इलेक्ट्रोलाइट में इलेक्ट्रिसिटी का जो मतलब इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं होता है सॉलिड इलेक्ट्रोलाइट में। यदि ठोस है यह NaCl तो उसमें आप करंट डाल भी देंगे तो उसको छूने से आपको करंट नहीं मारेगा, मतलब वहां पर इलेक्ट्रिसिटी का प्रवाह हो ही नहीं रहा है, फ्लो हो ही नहीं रहा है वहां पर। लेकिन अब इसी को आप क्या कीजिए, गर्म कीजिए, कस के गर्म कीजिए, इतना गर्म कीजिए कि ये मेल्ट हो जाए, ये लिक्विड फेज में चला जाए। और लिक्विड फेज में जाने के बाद एक बार फिर से रॉड को डालिए और अब आप स्विच को ऑन कीजिए और अब आप फिर से इसमें उंगली डालिए, दो तरफा झटका लगेगा, ऐसा झटका लगेगा दोबारा एक्सपेरिमेंट करने के लायक नहीं रहोगे, डर लगेगा CHEMISTRY के एक्सपेरिमेंट से। पता है तुमको कि यहाँ दो तरफा झटका क्यों लगेगा, क्या रीजन है इसके पीछे? पहला रीजन, जैसे ही आप स्विच को ऑन करेंगे 440 वोल्ट का दिमाग पर झटका मारेगा, क्योंकि अब ये इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करेगा। सॉलिड था तो नहीं किया था, लिक्विड है तो करेगा, रीजन बाद में। और दो तरफा झटका में जो दूसरा झटका तुमको लगेगा, बाबू यह NaCl है, तुम इसको मेल्ट कर दिए हो, तुमको पता है कि ये कितना डिग्री सी पर मेल्ट होता है? कुछ आइडिया है इसके बारे में? एक, एक, एक आध को मान लो अंदाज ये कुछ बोलो न, कोई एगो टेम्परेचर नहीं बोल सकते हो तुम, देखो दिमाग लगाओ, कुछ क्रिएटिव बनो अपने आप में, बताओ क्या लगता है कितना पर ये मेल्ट कर जाएगा? लगभग 200 300 कुछ कितना पर? जानते हो ये अप्रोक्स 900 डिग्री पर मेल्ट होता है। और पानी जो बॉयल होता है वह 100 डिग्री सेल्सियस पर, तो पानी जो बॉयल होता है 100 डिग्री सेल्सियस पर, उसको तो तुम आराम से चाहो तो मतलब बॉयल होते हुए पानी को आराम से हाथ में लो, मुंह धो लो आराम से, एकदम पवित्र महसूस करोगे। क्या ऐसा ही है क्या? क्या 100 डिग्री सी के पानी को आप झेल सकते हैं? नहीं। जब 100 डिग्री सी को आप नहीं झेल सकते हैं, मुंह धोएगा पता चलेगा खाल बाल उतर गया नीचे। ये 900 डिग्री सी में जब उंगली डालेगा तो तुम्हारा उंगली बच के बाहर आएगा? अरे उंगली उसी में गल के रह जाएगा, पता चलेगा खाली हड्डी निकल गया, ले हड्डी है इतना, वो क्या आ गया। कुछ ऐसा महसूस करेंगे आप? नाखून और तो जो नेलर है ना उसी में गिर के रह जाएगा।
इसीलिए ऐसा करना नहीं है। हम आपको एक्सपेरिमेंटली बता रहे हैं कि यदि ऐसा आप करेंगे तो आपके साथ ऐसा ही होगा, तो ये करना नहीं है। लेकिन अब सवाल ये उठता है, उठता है, अब एक्सपेरिमेंट से थोड़ा बाहर निकलें कि आखिर सॉलिड स्टेट में ऐसा क्यों नहीं हुआ। वहाँ पर बड़ा प्यार से हम छुए इसको, कोई तरह का परेशानी भी नहीं हुआ, और जब हम इसको मेल्ट कर दिए तो वहाँ जाके हमको परेशानी होने लगी। आखिर इसका रीज़न क्या है? तो इसका रीज़न साफ है। देखिए, इलेक्ट्रिक करंट का जो फ्लो होता है वो दो ही कंडीशन में होता है। या तो उस सब्सटेंस के पास फ्री इलेक्ट्रॉन होना चाहिए, जैसे कोई मेटल का वायर यदि आप लेते हैं या मेटालिक रॉड लेते हैं तो मेटालिक रॉड में काफ़ी ज़्यादा फ्री इलेक्ट्रॉन बैठा हुआ होता है। वो जैसे ही हाई पोटेंशियल आप कोई वायर इससे कनेक्ट करते हैं, ये सारा का सारा इलेक्ट्रॉन हरकत में आ जाता है और हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की तरफ इलेक्ट्रॉन का फ्लो होने लगता है और वहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी आगे मूव कर जाती है, मतलब इलेक्ट्रिसिटी पैदा हो जाती है, प्रवाह होने लगता है, फ्लो होने लगता है। और यदि ऐसी स्थिति में हम इसको छुएं तो हमको जोर का झटका लगता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन का फ्लो जो चल रहा था रॉड में या वायर में, वो फ्लो आप में भी आ-, आने लगता है, इसी वजह से आपको परेशानी होती है। तो वही करंट मारना हुआ। तो पहला कंडीशन यह है कंडक्टर के लिए या जो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कर सकता है कि उसके पास फ्री इलेक्ट्रॉन होना चाहिए। और दूसरा यह है कि यदि वहाँ पर फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं है तो कम से कम फ्री आयन होना चाहिए, क्योंकि जब तक इलेक्ट्रॉन को लाने और ले जाने वाला कोई चीज़ नहीं होगा, यानी जब तक इलेक्ट्रॉन का ट्रांसपोर्टिंग नहीं होगा, जब तक इलेक्ट्रॉन का फ्लो नहीं होगा किसी न किसी माध्यम से, तब तक इलेक्ट्रिसिटी का फ्लो संभव नहीं है। तो इसके लिए दो कंडीशन है, या तो फ्री इलेक्ट्रॉन होना चाहिए या फिर केटायन होना चाहिए और एनायन होना चाहिए, जो कि आराम से इलेक्ट्रिसिटी को फ्लो, मतलब इलेक्ट्रॉन को ट्रांसपोर्ट कर सकता है और इलेक्ट्रॉन का फ्लो संभव है। तो जब आप इसको सॉलिड लेते हैं ना, तो सॉलिड में Na plus और Cl minus आपस में जुड़ा हुआ होता है बॉन्ड के द्वारा, और जब जी, जब ये जुड़ा हुआ है तो ये आयनिक फॉर्म में नहीं बल्कि इस बार ये मॉलिक्यूलर फॉर्म में है और यहाँ पर कोई केटायन और कोई एनायन नहीं है और यह सॉलिड स्टेट में है। लेकिन जब आप इसी को गर्म कर देते हैं तो गर्म करने के बाद Na plus और Cl minus के बीच का जो बॉन्ड है वह टूट जाता है, और टूटने के बाद ये फ्री हो जाता है। ये किसमें चला जाता है? Na plus में और Cl minus में। लिक्विड के केस में मूवमेंट शुरू हो जाता है आयन में। आयन जैसे ही मूव करना स्टार्ट करेगा, आप हाई पोटेंशियल वाला जैसे ही तार उसमें डालेंगे तो वहाँ पर इलेक्ट्रॉन का फ्लो संभव हो जाएगा और आपको जोर का झटका मारेगा। इसीलिए जब आप इलेक्ट्रोलाइसिस कराएँगे प्योर इलेक्ट्रोलाइट का, इलेक्ट्रोलाइट में और कुछ भी मिला हुआ नहीं हो, तो वैसे में उसको ज़रूरी है कि आप उसको मेल्ट कर दें, तभी इलेक्ट्रोलाइसिस संभव है। फिजिकल स्टेट यदि सॉलिड होगा तो कभी भी इलेक्ट्रोलाइसिस संभव नहीं है। अब, अब, अब आप पहला बात समझे, वहाँ पर लिखा हुआ है कि product of electrolysis depends on the following factor, जिसमें पहला है Physical state of electrolyte समझ में आया कि फिजिकल स्टेट ऑफ इलेक्ट्रोलाइट कैसे मैटर करता है। दूसरा है नेचर ऑफ इलेक्ट्रोड। आप उस पर मत जाइए क्योंकि आप इलेक्ट्रोड के नेचर को बदल नहीं सकते हैं। नेचर ऑफ इलेक्ट्रोड का मतलब कौन एनोड है, कौन कैथोड, कैथोड है, जिंक है, कॉपर है या क्या है, जो भी है। जैसे हम अभी बोले थे ना कि आप आयरन रॉड ले लीजिए या कोई भी रॉड ले लीजिए, तो वो उस, अब जैसे देखो हमारा ये कहना है कि आप कोई ऐसा रॉड लिए हैं जो इलेक्ट्रिसिटी का अच्छा कंडक्टर नहीं है, तो वहाँ पर प्रोडक्ट कम बनेगा। यदि ज़्यादा से ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करे तो वहाँ पर प्रोडक्ट ज़्यादा बनेगा। तो हम इस चीज़ को नहीं बदल सकते हैं। यदि किसी इलेक्ट्रोड का नेचर उसका है कि वो इलेक्ट्रिसिटी को अच्छा तरह से कंडक्ट नहीं कर सकता है या अच्छा कंडक्टर नहीं है, तो हम उसको एक अच्छा कंडक्टर नहीं बना सकते हैं, इसीलिए हम उस पर ज़्यादा वर्क नहीं करेंगे। और यदि हम उसको अच्छा, अच्छा कंडक्टर बनाएंगे, मान लीजिए हम दूसरा कोई काम उसमें कर दें, तो, तो फिर वो, तब तो फिर वो, वो इलेक्ट्रोड रहा ही नहीं जिस पर हम काम कर रहे थे। बात समझ में आ रही है? इसीलिए नेचर ऑफ इलेक्ट्रोड की बात हम नहीं करेंगे, यहाँ पर कोई चर्चा नहीं होगा क्योंकि नेचर को हम बदल नहीं सकते हैं। और एक तीसरा बात क्या है, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल। अब मान लीजिए कोई अच्छा कंडक्टर है लेकिन पोटेंशियल ही बहुत कम है, वोल्टेज ही बहुत कम है, तो वैसी स्थिति में यहाँ पर जो प्रोडक्ट बनेगा वो कम बनेगा, ज़्यादा वोल्टेज रहेगा तो प्रोडक्ट ज़्यादा बनेगा। ये सब बात आप तब बेहतर समझेंगे जब पूरे इलेक्ट्रोलाइसिस के प्रोसेस को समझेंगे। तो ऐसी स्थिति में इलेक्ट्रोड पोटेंशियल पर भी ये डिपेंड करता है। अब ये सब कैसे डिपेंड करता है इसको सिर्फ आप समझे हैं, इस सब का कैलकुलेशन होता है कि इतना पोटेंशियल पर कितना होगा। बहुत तरह की बातें हैं इसमें जो आगे समझने, जब पूरा electrolytic cell के बारे में पूरा बनावट उसका, पूरा उसका मैकेनिज्म ये सब समझोगे तब समझ में आएगा। फिलहाल सिर्फ हम तुमको ये तीन बात समझाना चाह रहे थे कि ये जो प्रोडक्ट बनेगा ना, यह तीन चीज़ों पर निर्भर करता है। तो पहला आप समझ गए फिजिकल स्टेट, दूसरा नेचर और तीसरा इलेक्ट्रोड पोटेंशियल। अब नीचे में आप एरो देखिए, इस बात को लिख लीजिए कि फिजिकल स्टेट पर यह कैसे निर्भर करता है। लिखेंगे, लिखेंगे electric current, electric current do not flow, do not flow in case of, in case of solid electrolyte because, because ions are not movable, Because ions are not movable in solid state of electrolytes, because ions are not movable in case of solid electrolytes. बात समझ में आया? जब ये सॉलिड रहेगा तो Na plus और Cl minus आपस में जुड़ा हुआ है, वो हिले डोलेगा भी नहीं, और हिलेगा डोलेगा भी नहीं तो वहां पर इलेक्ट्रॉन का ट्रांसपोर्टिंग नहीं होगा, तो इस केस में कुछ भी होने वाला नहीं है। बट इन मॉल्टेन स्टेट और लिक्विड स्टेट ऑफ इलेक्ट्रोलाइट्स, उसी में लिखिए, मॉल्टेन का मतलब पिघला हुआ होता है, पिघला हुआ का मतलब लिक्विड ही होगा। But, but in case of molten state और लिक्विड स्टेट ऑफ इलेक्ट्रोलाइट्स और aqueous solution of electrolytes, but in molten state or liquid state of electrolytes or aqueous solution of electrolytes, ions are movable, ions are movable. Hence, hence electrolysis, hence electrolysis always occurs, hence electrolysis always occurs in molten state or, or aqueous solution or aqueous solution of electrolyte. अभी जो बात आप लिखे हैं उसमें एक बात का चर्चा आया है, लेकिन आप उसको समझे नहीं हैं। अभी आप देखिए, हम बोले हैं कि इलेक्ट्रोलाइसिस दो केस में हो सकता है, बस बताइए तो पढ़ के किस किस केस में हो सकता है। जो लास्ट पॉइंट आप लिखें उसको पढ़िए, आपको समझ में आ जाएगा।
इलेक्ट्रोलाइसिस या तो मोल्टन स्टेट में होगा या फिर एक्वस सॉल्यूशन में होगा। अब सवाल ये पैदा होता है कि एक्वस सॉल्यूशन में कैसे इलेक्ट्रोलाइसिस होगा? एक्वस सॉल्यूशन में तो हो ही सकता है ना। आप यदि NaCl को पानी में डाल देंगे तो वहाँ पर वो अपने आप बदल जाएगा Na plus में और Cl माइनस में, और Na प्लस और Cl माइनस में बदला, वो एक्वस है, वो घोला हुआ है, लिक्विड फेज में चला गया, वहाँ पर तो आयन मूव कर सकता है ना, क्योंकि उस केस में तो वो मूवेबल है, और मूवेबल है तो वहाँ पर इलेक्ट्रोलाइसिस होगा। और इसके लिए भी आप एक एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं यदि विश्वास नहीं हो तो। आप डिस्टिल्ड वाटर ले लीजिए जो बैटरा उटरा में डालते हो, और उसमें एक प्लस माइनस डाल दीजिए। ये जो इधर लेके गया था ना ये तार वगैरह, इसको अब लेके आ जाओ इधर, और इधर इसको जोड़ दो। अभी ये बिल्कुल डिस्टिल्ड वाटर प्योर वाटर है, इसमें कुछ भी मिला हुआ नहीं है। अभी आप जैसे ही स्विच ऑन करेंगे और इसमें हाथ डुबा देंगे, यदि उंगली थोड़ा सा डुबाएँगे तो आपको महसूस होगा कि कुछ एबनॉर्मल है। कुछ एबनॉर्मल है का मतलब आप ये सोच रहे होंगे कि पानी में यदि हम हाथ डुबा देंगे और हमको बहुत जोर का करंट लग जाएगा, तो ऐसा कुछ नहीं है। तो क्या करोगे, घर पर जाके चापाकल से पानी भर लेगा और डुबा के देखेगा क्या? अरे हम चापाकल के पानी की बात नहीं कर रहे हैं। चापाकल का पानी अशुद्ध है, उसमें आयरन मिला हुआ है, आर्सेनिक मिला हुआ है, उसमें और कई तरह के आयंस मिले हुए हैं। गलती से तुम उसको छुआ तो ऐसा पटका मारेगा दोबारा एक्सपेरिमेंट करना भूल जाओगे। हम डिस्टिल्ड वाटर, प्योर वाटर की बात कर रहे हैं। तो ऐसा करोगे ना तो उंगली डुबोने पर हल्का फल्का झटका तुमको मारेगा, हल्का फल्का, और ये ऐसा झटका होता है जिसको तुम फील करोगे, ये एक घटना जैसा नहीं होगा तुम्हारे साथ। लेकिन कुछ नहीं करो, एक दूसरे हाथ में थोड़ा सा नमक ले लो, थोड़ा ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा बिल्कुल, ठीक है, और एक उंगली डुबाए रखो, आँख बंद करके एक्सपेरिमेंट करो, बहुत अच्छा फील करोगे, और थोड़ा सा इसमें डाल दो। डालने के एक के दो सेकंड के बाद ऐसा झटका मारेगा कि तुम्हारा आँख नज़र सब खुल जाएगा। क्यों मारा झटका? क्योंकि जब आप NaCl उसमें डाले तो वह Na प्लस और Cl माइनस में टूट गया। पहले इस पानी में कोई आयन नहीं था, लेकिन अब इस पानी में आयन आ गया Na प्लस और Cl माइनस, और Na प्लस और Cl माइनस इलेक्ट्रॉन के ट्रांसपोर्टिंग का काम शुरू कर दिया, वो एक अच्छा कंडक्टर बन गया। तो वह इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन है, और इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन हमेशा इलेक्ट्रिसिटी का अच्छा कंडक्टर होता है, इस वजह से तुमको झटका मार दिया। तो आप एक्वस सॉल्यूशन के केस में भी इलेक्ट्रोलाइसिस करा सकते हैं, या फिर उसी को मेल्ट कर दें तब भी आप इलेक्ट्रोलाइसिस करा सकते हैं। तो कितने केस में हम लोग इलेक्ट्रोलाइसिस को पढ़ेंगे? दो केस में, in case of molten state of electrolytes and electrolysis of aqueous solution of electrolytes. और यही हमारा दो, दो चैप-, मतलब बात है, और इलेक्ट्रोलाइसिस दो केस में होता ही है।
सबसे लंबा चौड़ा बात है एक्वस सॉल्यूशन ऑफ इलेक्ट्रोलाइट्स का इलेक्ट्रोलाइसिस। ये थोड़ा लंबा चौड़ा बात है और बहुत ज़्यादा समझने वाला बात है। और ये मोल्टन स्टेट वाला जो है होता है ना इलेक्ट्रोलाइट, इसका इलेक्ट्रोलाइसिस एकदम आसान है। इसको खत्म करने में केस वन में हम लोग पढ़ेंगे एक्वस सॉल्यूशन ऑफ इलेक्ट्रोलाइट्स, इलेक्ट्रोलाइट्स का इलेक्ट्रोलाइसिस। इसको खत्म करने में दो तीन दिन का समय लगेगा, मतलब दो तीन लेक्चर का समय लगेगा। और उसको खत्म करने में दो मिनट, दो मिनट लगेगा भी या नहीं लगेगा, तो इसलिए उसको हम बाद में पढ़ेंगे, पहले जो भारी है हम उसको पढ़ेंगे। एक और बात, यहाँ पर हल्का फल्का झटका पहले क्यों मारा? प्योर वाटर के केस में भी हल्का झटका मारेगा, क्यों मारेगा? इसलिए मारेगा क्योंकि वाटर जो होता है ना प्योर स्टेट में भी आयोनाइज होता है अपने आप। याद कीजिए पीएच जब आपको बताना शुरू किए थे आयनिक इक्विलिब्रियम एलेवेंथ में, तो वहां पर आपको बताया गया था सेल्फ आयोनाइजेशन ऑफ वाटर, जिसमें एच टू ओ टूट गया था एच प्लस में और ओ एच माइनस में। याद कीजिए वाटर के लिए केसी का जो स्टैंडर्ड वैल्यू था वह ten to the power minus fourteen आया था, और केसी का ten to the power minus fourteen ही हमको ये बताता है कि वाटर टूटता है लेकिन करोड़ में एक टूटता है। वाटर टूटेगा एच प्लस और ओ एच माइनस में तो करोड़ मॉलिक्यूल में एक टूटेगा, तो इसमें आयन की संख्या इतनी कम रहती है कि हमको जोर का झटका नहीं लगता है। लेकिन जैसे ही हम दो ग्राम तीन ग्राम एक मुट्ठी एन ए सी एल उसमें डालते हैं तो उसमें सडनली आयन की मात्रा इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है कि हमको झटका बिल्कुल उसी तरह से मारता है जिस तरह से हम यदि इस रॉड को छू लें, जैसा झटका तुमको यहाँ पर मारेगा बिल्कुल वैसा ही झटका तुमको पानी में भी मारेगा। खैर छोड़िए उन बातों को, बहुत बात हो गया एक्सपेरिमेंटल। हालांकि ये टर्म समझना जरूरी था, यदि आप समझते नहीं तो फिर आपको टॉपिक समझ में नहीं आता। अ, अ, नीचे स्टार लगाइए और हेडिंग डालिए केस वन। कितने केस में हम लोग इलेक्ट्रोलाइसिस पढ़ने वाले हैं? दो केस में। पहला लिखेंगे electrolysis of, electrolysis of aqueous solution, electrolysis of aqueous solution of electrolytes, electrolysis of aqueous solution of electrolytes. Heading डाल के छोड़ दीजिए, ये सब एक दिन में सम खत्म होने वाला नहीं है। इस जैसे ही इस टॉपिक को खत्म करेंगे कम से कम आधा घंटा का समय चाहिए। बाकी बात नेक्स्ट क्लास में।
Peace.